हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका target ssc 2020 में। आज हम डिस्कस करेंगे Kiran synonyms series का क्लास नंबर 14। इससे पहले हम 13 क्लास कर चुके हैं, सभी वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, जहां पे हमने 2017 तक के सिनोनिम कर लिए। क्लास नंबर 14 से हम डिस्कस करेंगे सिनोनिम नंबर 2018, फिर 2019 के। तो टोटल आपके सिनोनिम होंगे 1100 प्लस, ठीक है। तो हर एक वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो ssc steno 2020 exam की या फिर और किसी एग्जाम की। तो स्टार्ट करते हैं आपका क्लास नंबर 14 और क्वेश्चन नंबर आपका फर्स्ट रहेगा 2018 का। तो 2018 CGL Tier 1 के सिनोनिम पहले हम डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट आपका है कोर्स, जिसका राइट सिनोनिम बताना, चार ऑप्शन दिए हुए हैं। एंसेंट आएगा, प्रेशराइज आएगा, कैजुअल आएगा या फिर लीव आएगा, ठीक है। कोर्स का मतलब क्या होता है? किसी पर प्रेशराइज करना, किसी को किसी चीज़ करने के लिए फोर्स करना एक टाइप से। तो बिल्कुल option number second right synonym हो जाएगा प्रेशराइज। बाकी तीन के अगर मीनिंग की बात करें, एंसेंट का मतलब होता है लुभाना, किसी को अट्रैक्ट करना, कैजुअल मतलब फ्लैटरी चापलूसी होता है, लीव मतलब छोड़ना होता है। तो option number first question number 1 का यहाँ पे बी ऑप्शन राइट हो जाएगा प्रेशराइज। बात करते हैं सेकंड आपका क्रॉनिक का राइट सिनोनिम बताना है। ऑर्डिनरी होगा, परसिस्टेंट होगा, कॉमन होगा या फिर टेम्परेरी होगा। क्रोनिक का मतलब क्या होता है? क्रोनिक का मतलब होता है कि पर, आ, चिरकालिक इसका राइट हिंदी मीनिंग देता है, आ, लंबे टाइम के लिए एक टाइप से चलने वाला या कंटिन्यू चलने वाला, आ, क्रोनिक आप बोल सकते हो। तो परसिस्टेंट राइट इसका सिनोनिम होगा सेकंड वाला ऑप्शन। बाकी तीन के मीनिंग देखें, ऑर्डिनरी सामान्य हो गया, साधारण हो गया, कॉमन भी साधारण सामान्य हो गया, टेम्परेरी मतलब थोड़े टाइम के लिए। तो ये टेम्परेरी इसका एंटो आप बोल सकते हो। तो क्रोनिक का राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे परसिस्टेंट। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका रहेगा गैरुलस का राइट सिनोनिम बताना। फर्स्ट है गुटरल होगा, थ्रोटी होगा, कंसाइज होगा या फिर टॉक्टेटिव होगा। गैरुलस का मतलब होता है बहुत ज़्यादा बोलने वाला, तो ज़्यादा बोलने वाला तो टॉक्टेटिव यानी ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका राइट सिनोनिम है। बाकी तीन देखते हैं, ग्यूटरल का मतलब होता है गले से संबंधित आप बोल सकते हो, थ्रोटी आवाज़ होती है कैसी, खड़खड़ाहट वाली आवाज़, और कंसाइज मतलब होता है कम शब्दों में कोई चीज़ आपको आ, कोई चीज़ बोलना, कम शब्दों में किसी चीज़ को बोलना या फिर एक टाइप से संक्षिप्त में आप बोल सकते हो, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका राइट सिनोनिम हो जाएगा गैरुलस का टॉक्टेटिव। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपका रहेगा टिल्ट, यहाँ पे राइट सिनोनिम बताना टिल्ट का। तो चार ऑप्शन दिए हुए हैं, स्लेंट होगा, स्ट्रेटन होगा, क्रॉस होगा, सपोर्ट होगा। टिल्ट का मतलब क्या होता है, एक तरफ झुका हुआ या झुका हुआ आप बोल सकते हो। तो इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर 1 इसका राइट सिनोनिम हो जाएगा स्लेंट। बाकी तीन देखते हैं, स्ट्रेट मतलब सीधे के लिए यूज़ करेंगे, क्रॉस मतलब आ, एकदम क्रॉस साइन आपको पता है, सपोर्ट मतलब सहायता करना, हेल्प करना, ठीक है, सहारा देना आप बोल सकते हो। तो टिल्ट का मतलब होता है झुकाव, तो इसके अकॉर्डिंग फर्स्ट वाला राइट था फोर्थ वाले का। फिफ्थ आपका है इनेप्ट का राइट सिनोनिम बताना है, कैपेबल होगा, फिट होगा, स्ट्रॉन्ग होगा, क्लमसी होगा। तो इनेप्ट का मतलब होता है अकुशल, या फिर आप बोल सकते हो भद्दा भी होता है इसका मीनिंग, भद्दा या फिर एकदम बिल्कुल ही भद्दा या फिर अकुशल आप बोल सकते हो, अयोग्य आप बोल सकते हो। तो क्लमसी इसका राइट हो जाएगा फोर्थ वाला ऑप्शन, ठीक है, क्लमसी राइट हो जाएगा इनेप्ट का। बाकी इसका एंटो बिल्कुल फर्स्ट वाला इसका एंटो आप बोल सकते हो कैपेबल। तो इनेप्ट का क्लमसी राइट है सिनोनिम, और कैपेबल होता है योग्य, फिट होता है, ठीक है, आपको पता है, स्ट्रॉन्ग आपको पता है मजबूत।
क्वेश्चन नंबर सिक्स सिक्स आपका इनआर्टिकुलेट। इनआर्टिकुलेट का राइट सिनोनिम बताना। फ्लुएंट होगा, इनएविटेबल होगा, एलोक्वेंट होगा या फिर इनकोहेरेंट। इनआर्टिकुलेट मतलब होता है जो चीज़ स्पष्ट ना हो, अस्पष्ट आप बोल सकते हो, बिल्कुल हिंदी मीनिंग इसका। और इसके अकॉर्डिंग फोर्थ वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है, अस्पष्ट यानी इनकोहेरेंट। बाकी तीन का मीनिंग फ्लुएंट मतलब होता है एकदम लय में, अच्छे से एकदम लय में, ताल में या अच्छे से कोई चीज़ बोलना, फ्लो में, ठीक है। इनएविटेबल जिससे टाला ना जा सके। एलोक्वेंट मतलब होता है जो बोलने में परफेक्ट हो, जो अच्छी तरह से किसी भी चीज़ को बोल सकता हो, कुशल आप बोल सकते हो। एलोक्वेंट को कुशल आप हिंदी मीनिंग बोल सकते हो, ठीक है। तो सिक्स वाले का फोर्थ ऑप्शन राइट हो जाएगा, इनआर्टिकुलेट यानी अस्पष्ट, इनकोहेरेंट राइट हो जाएगा। सेवन्थ वाला है इनडेलिबल का राइट सिनोनिम बताना। इनडेलिबल इलीगल होगा, एलिजिबल होगा, इनइरेजेबल होगा, इनइफेक्टिव होगा। इनडेलिबल का मतलब होता है जिससे आप मिटाए, जिसे मिटाया ना जा सके, जिसे हटाया ना जा सके, या आप बोल सकते हो जिसे रिमूव ना किया जा सके। तो इसके राइट हो जाएगा meaning, right synonym fourth third वाला हो जाएगा, इन इरेजेबल राइट हो जाएगा। बाकी तीन के मीनिंग देखें, इलीगल होगा, अवैध होगा, एलिजिबल होता है जिससे पढ़ पाना मुश्किल हो, इनइफेक्टिव मतलब होता है प्रभावहीन। एट वाला देखते हैं, ट्रंप का राइट सिनोनिम बताना है। फाइट होगा, विक्ट्री होगा, अटैक होगा, पीस होगा। ट्रंप का मतलब विजेता, तो विक्ट्री राइट हो जाएगा सेकंड वाला इसका राइट सिनोनिम। फाइट मतलब लड़ना, अटैक मतलब आक्रमण करना, एंड पीस मतलब शांत होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, एंटाइस का राइट सिनोनिम बताना है। एंटाइस एनसी होगा, एंटाइल होगा, एनरेज होगा या फिर एंट्रैप होगा। एंटाइस का मतलब होता है लुभाना, अट्रैक्ट करना या फिर जाल में फंसाना, तो एंट्रैप राइट हो जाएगा फोर्थ वाला इसका राइट सिनोनिम। एनसीयू का मतलब होता है पीछा करना, एंटेल का मतलब होता है कि कोई इंपॉर्टेंट बात किसी को बताना और या इंपॉर्टेंट आप नेसेसरी आप जो ज़रूरी हो आवश्यक हो वो चीज़ आप बोल सकते हो। एनरेज का मतलब होता है गुस्से में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ राइट था एंटाइस का एंट्रैप, जाल में फंसाना। डूबियस का बताना है क्वेश्चन नंबर टेन, सर्टेन होगा, फिसी होगा, लॉयल होगा या फिर स्टीडी होगा। डूबियस का मतलब होता है एकदम संदेह में, डाउटफुल जहाँ पे रहता है, उलझन में आप बोल सकते हो, तो फिसी राइट हो जाएगा इसका सेकंड वाला सिनोनिम। सर्टेन मतलब निश्चित हो गया, लॉयल मतलब वफादार, स्टीडी मतलब होता है रुका हुआ, स्थिर। क्वेश्चन नंबर इलेवन है आपका ड्रैग का राइट सिनोनिम बताना। ड्रैग का रश होगा, पुल होगा, पुश होगा, रेस्ट होगा। ड्रैग का मतलब क्या होता है? ड्रैग मतलब होता है खींचना, तो पुल इसका राइट हो जाएगा सेकंड वाला सिनोनिम। रश मतलब होता है हड़बड़ी में, पुश मतलब धक्का एंड रेस्ट मतलब आराम, तो ऑप्शन नंबर सेकंड राइट था। ट्वेल्व की अगर बात करें, एनगल्फ का राइट सिनोनिम बताना। एनक्रोच होगा, एंसराइन होगा, एंटेंगल होगा या फिर एनवेलप होगा। एनगल्फ का मतलब क्या होता है? एनगल्फ का मतलब होता है कि एक टाइप से पूरी तरह से कवर कर लेना। वैसे एग्जैक्ट हिंदी मीनिंग अगर एनगल्फ का देते हैं, इसका मतलब होता है कि निगल लेना, निगल लेना या फिर पूरी तरह से उसे कवर कर लेना। एनवेलप राइट हो जाएगा इसका फोर्थ वाला ऑप्शन। एनक्रोच का मतलब अतिक्रमण हो गया, एनसराइन का मतलब पवित्र स्थान या फिर पवित्र बनाना, एंटेंगल मतलब होता है जाल में फंसाना।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन है लेथल का राइट सिनोनिम बताना। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए, हार्मलेस होगा, हेल्थी होगा, फैटल होगा, स्ट्रॉन्ग होगा। तो लेथल का मतलब क्या होता है? लेथल का मतलब होता है घातक, घातक यानी फैटल इसका राइट हो जाएगा। बाकी हार्मलेस मतलब जिससे कोई हानि ना हो, हानि रहित आप बोल सकते हो, ठीक है, जो हानिकारक ना हो। और हेल्थी मतलब होता है स्वस्थ, एंड स्ट्रॉन्ग मतलब मजबूत। तो थर्ड ऑप्शन इसका यानी फैटल राइट था थर्टीन का। फोर्टीन आपका है प्रीवेलेंट का राइट सिनोनिम बताना। प्रीवेलेंट का अनयूजुअल होगा, कॉमन होगा, रेयर होगा, डिफरेंट होगा। प्रीवेलेंट का मतलब होता है कि विस्तृत, आप प्रीवेलेंट का मतलब प्रचलित होता है। प्रचलित मतलब जो आ, प्रचलित हो, मतलब जो एक टाइप से साधारण या सिंपल आप बोल सकते हो, जिसे हर कोई जानता है आप बोल सकते हो। आ, तो प्रीवेलेंट का प्रचलित यानी कॉमन आप बोलोगे, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सेकंड कॉमन है, साधारण है, जिसे सबको जानते हैं, ठीक है। जो साधारण आप इसका बिल्कुल हिंदी मीनिंग ले सकते हो प्रीवेलेंट का। बाकी देखो अनयूजुअल मतलब जो यूज में ना हो, अनयूजुअल कभी कभार, रेयर मतलब भी कभी कभार, ठीक है, और डिफरेंट मतलब होता बिल्कुल भिन्न है। फिफ्टीन वाला देखते हैं तो रैम्पेंट का राइट सिनोनिम बताना। एक्सेसिव होता है, लिमिटेड होगा, रेयर होगा, जेंटल होगा। तो रैम्पेंट का मतलब होता है बड़े से एरिया में, विस्तृत आप बोल सकते हो, अधिक के लिए यूज करते हैं। तो एक्सेसिव बिल्कुल option number one right synonym होगा। लिमिटेड मतलब सीमित होगा, जेंटल मतलब सज्जन होगा, रेयर मतलब होता है मात्र। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपका एग्जेम्प्ट का राइट सिनोनिम बताना। हिंडर होगा, एक्सक्लूड होगा, रिड्यूस होगा या फिर प्रिवेंट होगा। एग्जेम्प्ट का मतलब होता है, एग्जेम्प्ट का राइट हिंदी मीनिंग देगा मुफ्त, यानी फ्री एकदम बोल सकते हो, फ्री या फिर फ्री एकदम। जैसे आप इस चीज़ को कनेक्ट करते हो, बहुत सारे सामान है तो यहाँ पे ये चीज़ फ्री है, ये फ्री है यानी इसे आपने ऐड नहीं किया, इसे आपने अलग रखा, एक टाइप से अलग करना भी होता है। तो इसके अकॉर्डिंग सेकंड ऑप्शन नहीं है, एक्सक्लूड मतलब बाहर निकालना, एक टाइप से अलग करना। तो सेकंड राइट है हिंडर मतलब बाधा होता है, रिड्यूस मतलब कम करना, प्रिवेंट का मतलब क्या होता है, एक टाइप से बचाव, ठीक है, प्रिवेंट मतलब दूर रखना, उसे बचाना एक टाइप से, तो ये चीज़ है। बात करते हैं सेवनटीन की, तो रेटिसेंट का राइट सिनोनिम बताना। साइलेंट होगा, गैरुलस होगा, एक्सट्रोवर्ट होगा, कॉन्फिडेंट होगा। रेटिसेंट का मतलब होता है शांत यानी कम बोलने वाला। तो तो इसका राइट अगर सिनोनिम की बात करें तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा साइलेंट। बाकी तीन देखो, गैरुलस होता है ज़्यादा बोलने वाला, एक्सट्रोवर्ट होता है अपनी फीलिंग को अच्छे से एक्सप्रेस करने वाला, और कॉन्फिडेंट मतलब होता है आत्मविश्वासी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन राइट था रेटिसेंट का साइलेंट। क्वेश्चन नंबर एटीन है आपका फ्यूरी का राइट सिनोनिम बताना। सॉरो होगा, एंगर होगा, क्रूल्टी होगा या फिर फ्राइट हो गया। फ्यूरी मतलब होता है जो गुस्से में होता है, गुस्सा, ठीक है, तो एंगर राइट हो जाएगा सेकंड वाला। सोरो मतलब दुखी होता है, उदास होता है, क्रूल्टी मतलब निर्दयी होता है, एंड फ्राइट मतलब डरा हुआ होता है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की, तो प्रीकैरियस का राइट सिनोनिम बताना है। प्रीकैरियस एबंडेंट यानी पर्याप्त होगा, डेंजरस यानी खतरनाक होगा। तो प्रीकैरियस का मतलब ही क्या होता है, डेंजरस। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट सिनोनिम है। बाकी दो मीनिंग देखो, वैल्यूएबल मतलब जिसका मूल्य है या फिर जो कीमती हो, प्री मैच्योर का मतलब पहले से ही मैच्योर हो गया, ठीक है, तो ये चीज़ है। ट्वेंटी है स्टराइल का राइट सिनोनिम बताना, प्योर होगा, प्रोडक्टिव होगा, बैरन होगा, शॉर्टेड होगा। स्टराइल का मतलब होता है बंजर, बंजर यानी बैरन राइट हो जाएगा थर्ड वाला ऑप्शन। बाकी प्योर मतलब पवित्र हो गया, एकदम साफ। प्रोडक्टिव मतलब होता है यूजफुल, उपजाऊ आप बोल सकते हो। एंड सॉर्डेड का मतलब होता है गंदा, बेकार, ठीक है, अनप्लेजेंट वाला आप बोल सकते हो। तो स्टेराइल का मतलब होता है बंजर, तो बैरन राइट हो जाएगा थर्ड वाला ऑप्शन। ट्वेंटी वन है पेंसिव का राइट सिनोनिम बताना, पेंसिव, ठीक है, तो पेंसिव का राइट सिनोनिम में बताना स्पॉन्टेनियस होगा, स्पाइटफुल होगा, रिफ्लेक्टिव या फिर ट्रेजिक। पेंसिव मतलब होता है उदास, उदास यानी ठीक है, एकदम बहुत ही ज़्यादा उदास या फिर गहरी चिंता में, चिंताग्रस्त आप बोल सकते हो, तो रिफ्लेक्टिव राइट हो जाएगा थर्ड वाला ऑप्शन। स्पॉन्टेनियस मतलब अचानक सडन होने वाला, त्वरित। स्पाइटफुल नफरत करने वाला, घृणा करने वाला। ट्रेजिक मतलब दुर्घटना। ट्वेंटी टू है विंडिक्टिव का राइट सिनोनिम बताना है, वॉचफुल होगा, रिवेंजफुल होगा, फोर्सफुल या फिर हेल्पफुल। तो विंडिक्टिव मतलब होता है एक टाइप से बदला लेना, आ, तो रिवेंजफुल राइट हो जाएगा सेकंड वाला ऑप्शन। वॉचफुल निगरानी रखना, चौकन्ना रहना, फोर्सफुल दबाव डालना, हेल्पफुल सहायता करना। और लेमेंट का बताना है ट्वेंटी थ्री, लेमेंट का राइट सिनोनिम है डिस्ट्रेस होगा, टॉर्मेंट होगा, एफ्लिक्ट होगा, मौन होगा। लेमेंट का मतलब होता है उदास यानी राइट हो जाएगा मौन इसका। बाकी तीन देखो, डिस्ट्रेस का मतलब क्या होता है, डिस्ट्रेस मतलब होता है संकट, तो ठीक है मुसीबत। टॉर्मेंट का मतलब क्या होता है, टॉर्मेंट मतलब यातना, ठीक है। और एफ्लिक्ट का मतलब क्या होता है, एफ्लिक्ट का मतलब होता है पीड़ा देना, ठीक है। बाकी तीन का मीनिंग देख लिया, तो लेमेंट का राइट हो जाएगा फोर्थ वाला ऑप्शन ट्वेंटी थ्री का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है रेपुडिएट का राइट सिनोनिम बताना है, रिनाउंस होगा, सैंक्शन होगा, रिग्रेट होगा, एनफोर्स होगा। रेपुडिएट का मतलब होता है आपका त्याग देना, त्याग देना, छोड़ देना, तो रिनाउंस राइट हो जाएगा फर्स्ट वाला। सैंक्शन मतलब प्रतिबंध हो गया, एनफोर्स हो गया, किसी चीज़ को लागू करना। रिग्रेट मतलब पश्चाताप होता है, तो ऑप्शन नंबर वन राइट है। ट्वेंटी फाइव की बात करें तो परप्लेक्स का राइट सिनोनिम बताना है, सरप्राइज होगा, बिवाइल्डर होगा, कॉम्प्लेक्स होगा, डिसीव होगा। परप्लेक्स का मतलब ये क्या है, एकदम जाल में, ठीक है, जाल आप बोल सकते हो, दुविधा में आप बोल सकते हो, तो यहाँ पे बी वाइल्डर राइट हो जाएगा सेकंड वाला ऑप्शन। सरप्राइज का मतलब ठीक है आश्चर्यचकित होना। कॉम्प्लेक्स का मतलब क्या होता है, कॉम्प्लेक्स का मतलब होता है एकदम, कॉम्प्लेक्स का होता है consisting of many different and connected part, बहुत सारे पार्टों से बना हुआ है, अलग अलग पार्टों से, तो कॉम्प्लेक्स आप बोल सकते हो। एंड डिसीव का मतलब होता है धोखा देना, तो बी वाइल्डर राइट हो जाएगा परप्लेक्स का सेकंड वाला ऑप्शन। ट्वेंटी सिक्स आपका रहेगा डिफर का राइट सिनोनिम बताना है, डीरीड होगा, डिस्पेयर होगा, डिक्टेट होगा या फिर डिले होगा। डिफर का मतलब होता है कि एकदम देरी करना, तो डिले राइट हो जाएगा फोर्थ वाला ऑप्शन। डिरीट का मतलब क्या होता है, डिरीट का मतलब होता है एकदम डर, और डिस्पेयर मतलब होता है निराशा, डिक्टेट का मतलब होता है एक टाइप से डिक्टेट तानाशाह करना या फिर हुक्म चलाना आप बोल सकते हो, तो डिफर का राइट हो जाएगा फोर्थ वाला ऑप्शन, डिले करना, देरी करना। ट्वेंटी सेवन आपका रहेगा मैमोथ का राइट सिनोनिम बताना है। मैमोथ का राइट सिनोनिम जिग्नेटिक होगा, मिनिस्कल होगा, पैरेलस होगा या फिर मैग्निफिसेंट होगा। मैमोथ का मतलब होता है एकदम विशाल, ह्यूज आप बोल सकते हो, ह्यूज करके भी आ सकता है, लार्ज आप बोल सकते हो, विशाल, तो यहाँ पे जिग्नेटिक राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। बाकी सेकंड देखते हैं, मिनिस्कल मतलब होता है एकदम बहुत ही कम, छोटा करना, कम करना। पेरिलस होता है खतरनाक, डेंजरस आप बोल सकते हो, और मैग्निफिसेंट मतलब होता है शानदार। ट्वेंटी एट की बात करें तो टैसिटर्न का राइट सिनोनिम बताना, फ्लेजमेटिक होगा, टॉक्टेटिव होगा, रेटिसेंट होगा या फिर प्लेसिड होगा। टैसिटर्न मतलब बहुत ही कम बोलने वाला, ठीक है, तो बिल्कुल रेटिसेंट राइट हो जाएगा कम बोलने के लिए, अल्पभाषी आप बोल सकते हो। अब बाकी देखते हैं, फ्लेजमेटिक मतलब आलसी, लेजी आप बोलो, टॉक्टेटिव ज़्यादा बोलने वाला, प्लेसिड होता है शांत। ट्वेंटी नाइन की बात करें तो एक्सेल्ट का राइट सिनोनिम बताना है, चैलेंज होगा, प्रेज होगा, कंडेम होगा, एक्सट्रैक्ट होगा। एक्सेल्ट का मतलब होता है प्रशंसा करना, ठीक है, तो प्रेज इसका राइट हो जाएगा सेकंड वाला ऑप्शन, एक्सेल्ट का प्रेज राइट हो जाएगा सेकंड ऑप्शन, ठीक है, इसका सिनोनिम। बाकी चैलेंज आपको पता है, कंडेम का मतलब क्या होता है, निंदा करना, एक्सट्रैक्ट का मतलब होता है उसे बाहर निकालना, ठीक है, किसी चीज़ को आ, हटाना, रिमूव करना आ, या फिर बाहर निकालना भी आप बोल सकते हो। तो ट्वेंटी नाइन का याद रखना एक्सेल्ट का प्रेज राइट हो जाएगा। थर्टी की बात करें तो कंसाइज का राइट सिनोनिम बताना है, ब्रीफ होगा, डिटेल होगा, कॉम्प्लेक्स होगा, लेंथी होगा। तो कंसाइज का मतलब होता है बहुत ही कम शब्दों में किसी चीज़ को बताना, एकदम बहुत ही कम शब्दों का मतलब हो गया ब्रीफ में बताना, संक्षिप्त में, ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा। डिटेल का मतलब एकदम पूरी डिटेल में, ठीक है, आपको पता है, लेंथी भी आपको पता है, और कॉम्प्लेक्स का मतलब भी आपको पता है, एकदम दुविधा, एकदम बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज वाली कंडीशन या फिर दुविधा वाली। तो ट्वेंटी थर्टी का कंसाइज का ब्रीफ राइट हो जाएगा। In a few world, in a few words आप बोल सकते हो किस चीज़ को बताना। रिनाउंड का बताना है थर्टी वन, ऑब्स्क्योरिटी होगा, फेम होगा, विजडम होगा, कंसीट होगा। रिनाउंड का मतलब होता है जो फेमस हो, प्रसिद्ध हो, तो राइट हो जाएगा नाम आप बोल सकते हो, फेम राइट हो जाएगा। ऑब्स्क्योरिटी मतलब होता है जो आप प्रसिद्ध हो, विजडम का मतलब होता है सच्चा, ईमानदार, बुद्धिमान, एंड कंसीट का मतलब होता है घमंडी, स्वाभिमान, ठीक है। थर्टी टू की बात करें तो डिवाइड का राइट सिनोनिम बताना है, रेवर्ड होगा, लॉयल होगा, पायस होगा, डिस्टेंट होगा। डिवॉइड का मतलब होता है धार्मिक, रिलीजियस, पायस राइट हो जाएगा। रेवर्ड का मतलब होता है डीप रिस्पेक्ट, किसी के लिए बहुत ही गहरा सम्मान, लॉयल वफादार, डिस्टेंट मतलब होता है एकदम दूरी पे। थर्टी थ्री की बात करते हैं, इंट्रिकेट का राइट सिनोनिम बताना है, कंप्लीट होगा, कलरफुल होगा, कनेक्टेड होगा, कॉम्प्लेक्स होगा। इंट्रिकेट का मतलब होता है एकदम जटिल, ठीक है, जटिल बोलो तो यहाँ पे आ जाएगा, जटिल के लिए कॉम्प्लेक्स राइट हो जाएगा, ठीक है। कंप्लीट का मतलब पूरा होता है, कलरफुल आपका रंग बिरंगा होता है, एंड कनेक्टेड जुड़ा होता है। थर्टी फोर की बात करें तो एसिस्ट, एसिस्ट का राइट सिनोनिम बताना है, हेल्प होगा, मेंड होगा, क्रिएट होगा या फिर चेंज होगा। तो एसिस्ट का मतलब होता है सहायता करना, तो हेल्प राइट हो जाएगा। मेंड होता है सुधार करना, चेंज होता है बदलना, क्रिएट मतलब उत्पन्न करना या कोई चीज़ बनाना।
थर्टी फाइव की बात करें तो अडेप्ट का राइट सिनोनिम बताना, स्किल्ड होगा, काइंड हार्टेड होगा, एलोन होगा, अननोन होगा। अडेप्ट का मतलब होता है किसी चीज़ में निपुण रहना या फिर दक्ष रहना, दक्ष यानी स्किल्ड राइट हो जाएगा। काइंड हार्टेड दयालु होता है, अननोन जो फेमस ना हो, एलोन मतलब अकेला होता है। थर्टी सिक्स की बात करें, इनिशिएट का मतलब होता है शुरुआत करना, तो साइन राइट होगा, ऑप्शन नंबर वन साइन होगा, स्लो होगा, स्टार्ट होगा या फिर आ, शो होगा। तो मैंने पहले ही बोल दिया स्टार्ट राइट हो जाएगा, साइन मतलब एक निर्देश देना, स्लो धीरे होता है, शो दिखाना। ऑब्स्टिकल का राइट सिनोनिम बताना, थर्टी सेवन की बात करें, बेनिफिट होगा, क्लियरेंस होगा, एक्सेसरी होगा, बैरियर होता है। ऑब्स्टिकल मतलब होता है बाधा, तो बैरियर राइट हो जाएगा फोर्थ वाला ऑप्शन। बेनिफिट मतलब लाभ होगा, क्लियरेंस का मतलब क्या होता है, एक टाइप से क्लियरेंस का मतलब होता है कि एक टाइप से निकासी आप बोल सकते हो, ठीक है, इस पर क्लियर करना, साफ करना। एक्सेसरी मतलब होता है आ, सामान जुड़ा हुआ, एक्सेसरी, ठीक है। तो बाकी तीन का मीनिंग हमने देख लिया। थर्टी सेवन का ऑब्स्टिकल का याद रखना, ऑब्स्टिकल का मतलब होता है बाधा, तो इसका ऑप्शन नंबर फोर राइट हो जाएगा, ठीक है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे थर्टी एट की बात करें तो एंडीवर का राइट सिनोनिम बताना, सक्सेस होगा, रिजल्ट होगा। एंडीवर का मतलब होता है प्रयास, तो ऑप्शन नंबर वन भी नहीं है, सेकंड भी नहीं है। बात करते हैं थर्ड और फोर्थ, तो थर्ड है अचीवमेंट, फोर्थ होता है अटेम्प्ट, तो इसका मतलब होता है प्रयास, तो फोर्थ ऑप्शन राइट हो जाएगा। थर्टी नाइन है इंसल्ट, इंसल्ट का राइट सिनोनिम बताना है, रिमूव होगा, अप्लाई होगा, ऑफर होगा, ऑफेंड, तो इंसल्ट यानी ऑफेंड राइट हो जाएगा, ठीक है। ऑफेंड का मतलब अपमान करना, तो इंसल्ट राइट हो जाएगा। रिमूव हटाना होता है, अप्लाई लागू करना, ऑफर मतलब पता है आपको, ठीक है। फोर्टी की अगर बात करें, हॉस्टिलिटी का राइट सिनोनिम बताना है। हॉस्टिलिटी का मतलब enmity, sympathy, goodwill, friendship. Hostility का मतलब होता है एकदम शत्रुता, दुश्मनी, तो एनमिटी राइट हो जाएगा। सिंपैथी दया होता है, गुडविल अच्छा चाहने वाला है, फ्रेंडशिप दोस्ती। बात करते हैं फोर्टी वन आज का रहेगा आपका सिनोनिम नंबर फोर्टी वन। एट्रीब्यूट का राइट सिनोनिम बताना, रिस्पेक्ट, स्पीच, प्रेज, क्वालिटी। तो एट्रीब्यूट का मतलब क्या होता है, विशेषता, विशेषता बोलो या फिर क्वालिटी, आपका ऑप्शन नंबर फोर राइट हो जाएगा सिनोनिम। रिस्पेक्ट सम्मान, स्पीच भाषण, प्रेज प्रशंसा। फोर्टी टू की बात करें तो फ्यूज का राइट सिनोनिम बताना, करेक्ट होगा, अनयूज्ड होगा, ब्रेक होगा, कंबाइन होगा। फ्यूज का मतलब होता है जोड़ना, ज्वाइन करना, ज्वाइन कंबाइन राइट हो जाएगा, करेक्ट एकदम सही, अनयूज जो यूज में ना हो, ब्रेक तोड़ना। तो आज हमने क्लास नंबर फोर्टीन में डिस्कस किए forty two two thousand eighteen C G L tier one के सिनोनिम को। तो टू थाउजेंड एटीन और ट्वेंटी नाइन स्टार्ट हो चुके हैं, सिनोनिम करना हम स्टार्ट कर लेंगे। और इसके साथ लास्ट में अगर टाइम मिलता है तो ट्वेंटी और ट्वेंटी वन में जो भी आए वो भी हम कर लेंगे, ठीक है। तो ये था क्लास नंबर आपका फोर्टीन। अगर क्लास सही लगती है तो सपोर्ट आप करो। सपोर्ट आप कैसे कर सकते हो, कमेंट सेक्शन में कोई क्वेश्चन होता है, कोई भी ऐसे वर्ड जो नहीं आए समझ में, वो चीज़ आप पूछ सकते हो। और बाकी कोई भी नया हो तो टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन करना, ताकि कोई भी क्वेश्चन हो टेलीग्राम पे आप पूछ सकते हो या फिर कमेंट सेक्शन में। टेलीग्राम का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। बाकी मिलते हैं क्लास नंबर फिफ्टीन और स्टैटिक वाली सीरीज़ को भी ज़रूर कंटिन्यू देखना। फोर्टी फाइव टॉपिक को ठीक है। और इसके अलावा टाइम मिलता है तो रीजनिंग के हम टॉपिक वाइज कंटिन्यू स्टार्ट करेंगे। तो बाकी हमारा अभी हमारा टारगेट है STATIC GK पे और साथ में किरण वाली बुक पे, ठीक है। बाकी ऑल द बेस्ट एग्जाम के लिए, वैकेंसी अच्छी है तो मौका जाने मत देना। बाकी कोई भी डाउट होता है वो चीज़ आप पूछ सकते हो। धन्यवाद।